नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका literature explained की इस ऑनलाइन क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Syllable के बारे में, Meter के बारे में और Foot या Feet के बारे में। दोस्तों, आपने मेरी बहुत सारी वीडियो में iambic pentameter के बारे में सुना होगा। जब मैं ये कहता हूँ कि इस लाइन में 20 Syllable हैं या फिर 10 Feet हैं, तो आपने बहुत बार सोचा होगा कि ये iambic pentameter क्या होता है। और जहाँ तक मेरा अनुमान है कि बहुत सारे मेरे प्यारे स्टूडेंट्स iambic pentameter के बारे में ही जानने के लिए इस वीडियो पर आए हैं। तो चलिए मैं पूरी कोशिश करूंगा कि इस वीडियो के अंत होने तक आपको इस टॉपिक से एक भी डाउट न रह जाए। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल साबित होने वाली है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि Syllable क्या होता है। तो दोस्तों, Syllable को अगर english की सामान्य भाषा में बोला जाए तो इसे बोलते हैं यूनिट ऑफ साउंड, यानी english के एक वर्ड को बोलते समय हम उसे कितने भाग में डिवाइड कर सकते हैं। जैसे आपको पता है कि english में टोटल 26 लेटर्स होते हैं और जब एक वर्ड बनता है तो वह 1, 2 या 3 या फिर उससे कहीं ज़्यादा लेटर्स को मिलाकर एक वर्ड बनाया जाता है। लेकिन उस वर्ड को बोलते समय हमें बीच-बीच में रुकना पड़ता है और उसी जो रुकने की जो साउंड है उसी को हम बोलते हैं Syllable. तो अब अगला सवाल ये आता है कि किसी वर्ड में हम ये काउंट कैसे करें कि हमें कितनी जगह रुकना पड़ता है। तो दोस्तों, हम काउंट करते हैं वॉवेल के द्वारा, यानी किसी वर्ड को हम कितने भाग में डिवाइड कर सकते हैं और पढ़ते समय कितनी बार पॉज ले सकते हैं, ये सब डिपेंड करता है वॉवेल पे। अगर आपको डेफिनेशन समझने में कठिनाई आ रही है तो चलिए मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ, जिससे आपको यह बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। तो देखिए, आपके सामने जो सबसे पहला वर्ड है वह है एडोरेबल। अगर इस वर्ड का हम उच्चारण करते हैं तो इसको बोलते समय हमें चार जगह पॉज लेना पड़ता है, जैसे ए, डो, रे, बल। यहाँ पे हमें चार बार वॉवेल का यूज़ करना पड़ा, एक जगह ए में, फिर डो में, फिर रे में, फिर ब में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस वर्ड में टोटल चार Syllable हैं। अच्छा, आपको मैं अगला एग्जाम्पल देता हूँ। दूसरा एग्जाम्पल है फास्ट। इस वर्ड को आपको बोलने में केवल एक बार ही पॉज लेना पड़ता है जब आप बोलते हैं फास्ट, फास्ट। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे केवल एक Syllable है। अच्छा, तीसरा एग्जाम्पल देखते हैं। ये है पर्सन। तो इस वर्ड को आप दो भाग में बांट के बोलते हैं, पहला है प, दूसरा है सन। इसको बोलते हैं पर्सन। तो यहाँ पे दो Syllable होंगे। फिर उसके बाद ये तीसरा वर्ड देखिए, जैसे कि आप सभी लोग हैं जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, सभी आप बहुत ही खूबसूरत लोग हैं। तो यहाँ पे इस ब्यूटीफुल वर्ड को हम तीन Syllable में बांट के बोलते हैं, ब्यू टी फुल। तो यहाँ पे इस वर्ड में तीन Syllable हैं। अच्छा, इसके बाद मैं एक और एग्जाम्पल आपको दे देता हूँ। तो ये वर्ड है इंफॉर्मेशन। तो इंफॉर्मेशन को हम चार भाग में बांट के बोलते हैं, इन फॉ मे, शन। तो यहाँ पे चार Syllable हो जाते हैं इस तरह से, ठीक है। अच्छा, आपने ये तो सीख लिया कि किसी वर्ड में Syllable कैसे काउंट करते हैं, यानी उस वर्ड को बोलते समय आप वॉवेल के कितने साउंड निकालते हैं उसी से हम Syllable को काउंट करते हैं। अच्छा, Syllable कितने प्रकार के होते हैं? तो Syllable होते हैं दो प्रकार के, एक होता है एक्सेंटेड और दूसरा होता है अनएक्सेंटेड। यानी आप एक्सेंटेड को स्ट्रेस Syllable भी बोल सकते हैं और दूसरे अनएक्सेंटेड को अनस्ट्रेस Syllable बोल सकते हैं। तो इसमें जो पहला टाइप है एक्सेंटेड या फिर स्ट्रेस Syllable, इसके लिए हम इस सिंबल का यूज़ करते हैं और इस सिंबल का नाम है इक्टस। दोस्तों, जब किसी वर्ड में एक्सेंटेड Syllable होता है तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा जोर लगाकर उस वर्ड को बोलना पड़ता है, इसीलिए इसका नाम है स्ट्रेस Syllable, यानी आपको वहाँ पे अपनी आवाज़ में थोड़ा सा स्ट्रेस दे के बोलना पड़ता है। और दूसरा है अनएक्सेंटेड यानी अनस्ट्रेस Syllable, इसको हम इस सिंबल से इंट्रोड्यूस करते हैं, इसको बोलते हैं breve, B R E V E, breve. और इसको जब हम बोलते हैं तो इसको हम बहुत ही आराम से बोलते हैं, यानी बोलते समय हमें बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना पड़ता अपनी आवाज़ में। तो आपने देखा कि Syllable दो टाइप के होते हैं, पहला होता है स्ट्रेस Syllable, दूसरा होता है अनस्ट्रेस Syllable, और इनको बताने के लिए हम इन इन सिंबल्स का यूज़ करते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप समझ गए होंगे कि Syllable क्या होते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं कि Syllable से Foot कैसे बनते हैं। तो देखिए, किसी वर्ड की जो सबसे पहली यूनिट है वो है Syllable, कि उस वर्ड को हम कितने भाग में बांट सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि Foot क्या होता है या Feet क्या होता है। तो देखिए दोस्तों, जैसे आपने देखा कि एक वर्ड था पर्सन, इस पर्सन में थे दो Syllable, एक प और एक सन। तो यहाँ पे जैसे दो Syllable हैं तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पे एक Foot है, यानी दो या तीन Syllable मिलकर एक Foot का निर्माण करते हैं। इस बात को आप फिर से समझिए कि दो या तीन Syllable मिलकर एक Foot का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो जैसे आपने देखा था कि Syllable भी दो टाइप के होते हैं, एक होता है स्ट्रेस और एक होता है अनस्ट्रेस। तो ये जो Syllable हैं आपके स्ट्रेस और अनस्ट्रेस, यही एक कॉम्बिनेशन बनाते हैं और इन्हीं के टाइप से, यानी ये कैसे किस अरेंजमेंट में रखे हुए हैं, इसी के हिसाब से हम Foot का निर्माण करते हैं। तो चलिए अब आगे मैं आपको बताता हूं कि ये Foot बनते कैसे हैं। तो आप देखिए, सबसे पहला Foot होता है आयम्बिक Foot. जैसे आपने विलियम शेक्सपियर की कई सारी पोएम्स में सुना होगा कि William Shakespeare iambic pentameter pattern को फॉलो करते हैं। तो आप यहाँ पे ध्यान दीजिए कि आयम्बिक और पेंटामीटर ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं, यानी जब इनको मिला देते हैं तो ये एक पैटर्न बन जाते हैं। आयम्बिक होता है Foot और पेंटामीटर अलग चीज़ है। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं Foot की। तो चलिए अब आप इसको बहुत ध्यान से समझिएगा क्योंकि आपको Syllable समझ में आ गया है। तो अब हम Foot को समझते हैं।
तो देखिए, सबसे पहले जब हम एक अनस्ट्रेस और स्ट्रेस Syllable को एक साथ मिलाते हैं, यानी पहले एक अनस्ट्रेस Syllable होगा और एक स्ट्रेस Syllable होगा, वहाँ पे आता है आयम्बिक Foot, यानी इस जोड़े को हम बोलते हैं आयम्बिक Foot. चलिए फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। जैसे आपका एक वर्ड है डिस्ट्रॉय, ठीक है, तो यहाँ पे जब आप बोलते हैं डिस, तो आप बोलकर भी देख सकते हैं कि जब आप डिस बोलते हैं तो आपको बोलने में बहुत मेहनत नहीं लगती है आपके मुंह को, लेकिन जब ट्रॉय बोलते हैं तो उसको बोलने के लिए आपको अधिक प्रेशर लगाना पड़ता है अपने मुंह से, आपको स्ट्रेस देना पड़ता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे है आयम्बिक Foot, डिस अनस्ट्रेस है और ट्रॉय स्ट्रेस है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आयम्बिक Foot समझ में आया होगा कि जहाँ पे एक अनस्ट्रेस और स्ट्रेस Syllable एक साथ में हो वहाँ पे होता है आयम्बिक Foot. दोस्तों अरेंजमेंट का बहुत ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे उल्टा मत कर दीजिएगा, अनस्ट्रेस और स्ट्रेस को ही रखिएगा एक साथ में, स्ट्रेस और अनस्ट्रेस गलत है, तब उसको आयम्बिक हम नहीं बोलेंगे, तब वो दूसरा हो जाता है, ठीक है। तो जहाँ पे अनस्ट्रेस और स्ट्रेस एक साथ आएंगे उसको हम बोलते हैं आयम्बिक Foot. अब हम बात करते हैं दूसरे Foot की। दूसरा Foot होता है ट्रोचेक Foot. इसमें एक स्ट्रेस Syllable और एक अनस्ट्रेस Syllable एक साथ होते हैं। आपने अभी देखा था कि आयम्बिक Foot में अनस्ट्रेस पहले था, स्ट्रेस बाद में था, लेकिन ट्रोचेक में पहले स्ट्रेस है, बाद में अनस्ट्रेस है। फॉर एग्जाम्पल जैसे एक वर्ड आप देख लीजिए, एक वर्ड है टॉपसी। टॉपसी वर्ड को जब आप बोलते हैं तो आप इसको दो भाग में बांटते हैं, यानी इसमें दो Syllable हैं, पहला है टॉप, दूसरा है सी। जब आप टॉप बोलते हैं तो आपको ज़्यादा स्ट्रेस देना पड़ता है, लेकिन जब आप सी बोलते हैं तो आप आसानी से उसको बोल पाते हैं। तो यहाँ पे पहले स्ट्रेस Syllable है, फिर है अनस्ट्रेस Syllable. चलिए अब तीसरे टाइप को देखते हैं। तीसरा टाइप है स्पॉन्डिक Foot. स्पॉन्डिक Foot में होता यह है कि इसमें दोनों स्ट्रेस स्ट्रेस Syllable होते हैं, यानी इसमें दो Syllable इसमें भी रहेंगे और ये होते हैं दोनों स्ट्रेस Syllable. जैसे एग्जाम्पल के लिए हम ड्रम, यहाँ पे आप हम बोलेंगे तो भी आपको स्ट्रेस देना पड़ेगा और ड्रम बोलेंगे तो भी आपको स्ट्रेस देना पड़ेगा। उसके बाद अगले Foot के टाइप की बात करते हैं तो ये है एनापेस्टिक Foot. जब आप किसी वर्ड में दो अनस्ट्रेस Syllable और एक स्ट्रेस Syllable, हाँ दोस्तों यहाँ पे तीन Syllable एक साथ मिलकर Foot का निर्माण करते हैं। तो सबसे पहले दो अनस्ट्रेस Syllable होंगे, फिर उसके बाद आएगा एक स्ट्रेस Syllable. फॉर एग्जाम्पल जैसे वर्ड है इंटरवीन, तो इसको हम तीन भाग में बांटते हैं, इंटरवीन। तो जब आप बोलते हैं इन तो भी आप बहुत आसानी से बोलते हैं, जब आप बोलते हैं टर तो भी आसानी से बोल लेते हैं, लेकिन जब आप बोलते हैं विन तो आपको ज़्यादा स्ट्रेस देना पड़ता है, ठीक है। हो सकता है आपको शुरू में बोलने में समझ ना आता हो, आपको तीनों शब्द एक ही जैसे लगते हो, लेकिन अब जो बनाया हुआ है english में वो आप सीख लीजिए कि यहाँ पे तीन भागों को हम इस तरह से बोलते हैं। तो एनापेस्टिक Foot में दो अनस्ट्रेस Syllable हैं और एक स्ट्रेस Syllable है, ठीक है। उसके बाद अगला टाइप है डैक्टिलिक Foot. डैक्टिलिक Foot में पहले एक स्ट्रेस Syllable होगा, उसके बाद दो अनस्ट्रेस Syllable होंगे, यानी कि एनापेस्टिक का ही अपोजिट कर दीजिए। जैसे आयम्बिक Foot में अनस्ट्रेस और स्ट्रेस था पहले, तो ट्रोचेक में क्या करना था कि उसी का उल्टा कर दीजिए। तो बिल्कुल वैसे ही जैसे एनापेस्टिक में दो अनस्ट्रेस और एक स्ट्रेस है, तो डैक्टिलिक में जस्ट उसका उल्टा कर दीजिए कि पहले स्ट्रेस कर दीजिए, बाद में दो अनस्ट्रेस Syllable हो जाएंगे, तो वहां पे हो जाएगा डैक्टिलिक Foot. फॉर एग्जाम्पल में हम एक वर्ड देखते हैं मेरिली। मेरिली में तीन Syllable का यूज हुआ है, मे, री, ली। मतलब आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि किसी वर्ड को बोलने में कितने वॉवेल साउंड्स का यूज होता है उसी को हम Syllable में बांटते हैं, ठीक है। तो मेरिली तीन Syllable में बटा है, मे, री, ली। तो यहाँ पे मे को बोलने में आपको स्ट्रेस देना पड़ता है, री और ली को बोलने में आपको स्ट्रेस नहीं देना पड़ता, इसीलिए यहाँ पे हो जाता है डैक्टिलिक Foot. और आखिरी Foot है फिरिक Foot. इसमें होते हैं दो अनस्ट्रेस Syllable, यानी इसमें कोई स्ट्रेस Syllable नहीं होता है, इसमें केवल अनस्ट्रेस Syllable होते हैं, वो भी दो, जैसे द सी या फिर सन ऑफ। ये दोनों अनस्ट्रेस Syllable हैं, इनको बोलने में हमें बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं देना पड़ता है। तो आप एक चीज़ समझ गए होंगे कि सभी Syllable का एक पैटर्न होता है और पैटर्न के ही हिसाब से हम उनका नाम रखते हैं, यानी iambic foot, trochaic foot, spondaic, anapestic, dactylic और फिरिक। हम Foot को इस नामों से जानते हैं और दो या दो से अधिक यानी तीन Syllable मिलकर एक Foot का निर्माण करते हैं और उन Foot की संख्या के आधार पर उन्हें Meter का नाम दिया जाता है। अब हम बात करेंगे कि Meter क्या होता है। तो दोस्तों एक चीज़ आप बिल्कुल फिर से समझ लीजिए कि Syllable आपने देखे दो टाइप के, उन दो टाइप के Syllable को हम अरेंजमेंट में करके Foot बनाते हैं, ठीक है। तो पहली सबसे छोटी इकाई Syllable, Syllable से बना Foot, अब Foot से बनेगा Meter. अब हम Foot की संख्या से डिसाइड करेंगे कि कौन सा Meter है। तो सबसे पहले अगर आप किसी लाइन में एक Foot देखते हैं, जैसे कि आपने देखा Iambic Foot, तो अगर कहीं एक Foot है तो उसको हम बोलते हैं मोनोमीटर। अगर आप कहीं पे दो फीट देखें, अब देखिए एक तो होता है Foot, दो होते हैं फीट, सिंगुलर और प्लूरल। सिंगुलर में हम बोलते हैं Foot और प्लूरल में हम बोलते हैं फीट। तो जहां पे एक Foot होता है वहां पे बोलते हैं मोनोमीटर, दो फीट होंगे तो उसको बोलते हैं हम डाईमीटर, तीन फीट होंगे ट्राईमीटर, चार फीट होंगे टेट्रामीटर, पांच फीट होंगे यहां पे आता है आपका पेंटामीटर। उसके बाद छह फीट होंगे हेक्सामीटर, सात फीट होंगे हेप्टामीटर और आठ फीट होंगे ओक्टामीटर।
यूजली Poetry में आठ फीट से ज़्यादा यूज़ नहीं किए जाते हैं। अगर कभी किसी ने किया भी है तो वो बिल्कुल एक्सेप्शन है, न के बराबर ही Poetry ऐसी बनाई गई है। इसमें मैक्सिमम आठ फीट का ही यूज़ करते हैं, यानी ओक्टामीटर तक ही यूज़ करते हैं। तो अब मैं आपको समझाने वाला हूं कि ये Meter बनते कैसे हैं, इसको बहुत ही ध्यान समझिएगा, ठीक है। आपको समझ में आ गया है कि Syllable क्या होते हैं, आपको समझ में आ गया है कि Feet क्या होते हैं। अब समझिए Meter क्या होता है। तो जैसे वन Foot है, तो जैसे अभी तक आपने आयम्बिक Foot को देखा था कि उसमें होता है एक अनस्ट्रेस Syllable, एक स्ट्रेस Syllable. तो अगर हम कहीं पे एक अनस्ट्रेस और स्ट्रेस Syllable को देखें तो इसको बोलते हैं हम Iambic Foot. और अगर हम इसको Meter के नाम से बोलें तो अगर एक Foot होता है तो उसको हम बोलते हैं मोनोमीटर, तो इसको हम बोल सकते हैं आयम्बिक मोनोमीटर। क्योंकि देखिए यहाँ पे जो Foot है, Foot का पैटर्न आयम्बिक वाला है, और क्योंकि यहाँ पे एक Foot है तो इसको Meter के भाषा में हम बोलते हैं मोनोमीटर। तो आप इसको बोल सकते हैं आयम्बिक मोनोमीटर। अच्छा, अगर यही Iambic Foot दो जगह लिखा हो तो, यानी दो बार लिखा हो एक ही लाइन में, तो आप तब वहाँ पे क्या बोलेंगे? क्योंकि वहाँ पे Iambic Foot ही दो बार है तो रहेगा तो Iambic Foot ही, लेकिन क्योंकि दो बार है तो ये Meter की भाषा में हो जाएगा आयम्बिक डाईमीटर, क्योंकि दो Feet को हम बोलते हैं डाईमीटर। तो समझे आप, जहाँ पे दो Feet होंगे, यानी जो यहाँ पे छह टाइप के Foot हैं, ये कोई भी हो उसके ही हिसाब से आप वहाँ पे Meter बांट देंगे। जैसे अभी मैंने तो आपको बताया कि Iambic Foot अगर दो बार लिखा हो तो उसको बोलते हैं आयम्बिक डाईमीटर। फॉर एग्जाम्पल, अगर यहाँ पे स्पॉन्डिक Foot है और यही दो बार लिखा हो तो आप इसको क्या बोलेंगे? तो इसको आप बोलेंगे स्पॉन्डिक डाईमीटर। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। कोई भी Foot अगर एक बार लिखा है तो हो जाएगा मोनोमीटर, और जिस पैटर्न में वो लिखा रहेगा उसी का नाम पहले जोड़ देंगे। तो अब चलिए, अब हम बात करते हैं कि iambic pentameter क्या होता है। अगर आपको यहाँ तक इतना समझ में आ गया होगा तो आप iambic pentameter भी अपने से बना सकते हैं, लेकिन चलिए आपकी सहूलियत के लिए मैं आपको अच्छे से बता देता हूँ। तो देखिए, Iambic Foot ले लीजिए, अनस्ट्रेस और स्ट्रेस। अगर किसी लाइन में यही पैटर्न यानी अनस्ट्रेस और स्ट्रेस को पांच बार लिखा हो तो पांच बार आयम्बिक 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 लिखा है, लेकिन अगर पांच बार लिखा है तो उसके ग्रुप को हम बोलते हैं पेंटामीटर। आपने यहाँ पे पढ़ा है कि फाइव Feet होते हैं पेंटामीटर। तो अगर Iambic Foot को पांच बार लिखा हुआ है तो ये हो जाता है Iambic pentameter. समझ में आया आपको? तो चलिए आप ये मुझे बताइए कि अगर Iambic Foot को हम सात बार एक लाइन में लिख देते हैं तो वहां कौन सा Meter बन जाता है। मैं आपको एग्जाम्पल भी दे देता हूं। पहला है आयम्बिक ट्राईमीटर, दूसरा आयम्बिक टेट्रामीटर, आयम्बिक हेक्सामीटर या आयम्बिक हेप्टामीटर। आप मुझे बताइए कि अगर Iambic Foot को सात बार लिखा हो तो वहाँ उसको क्या बोलते हैं। तो मुझे लगता है कि आपको Syllable, Foot या Feet या Meter आपको अच्छे समझ में आया होगा। लेकिन अब चलिए, अब बारी है एक एग्जाम्पल की कि Poetry में इसका यूज़ कैसे होता है।
दोस्तों, मैं जान रहा हूं कि वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है, लेकिन ये आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि आप इसको एक बार में अच्छे से समझ जाएं, क्योंकि देखिए ऐसा टॉपिक है कि ये बहुत ही आसान है, लेकिन अगर आप इसको अच्छे से नहीं समझे रहेंगे ना तो ये बहुत जल्दी भूल भी जाता है। तो चलिए अब हम इसको Poetry में देखते हैं कि इस टोटल meter Foot को हम कैसे Poetry में यूज़ करते हैं। तो विलियम शेक्सपियर की बहुत ही फेमस सोनेट है, जिसको मैंने अपने चैनल में पढ़ाया भी हुआ है। सोनेट का नाम है shall I compare thee to a summer day. तो आप अपनी स्क्रीन पर ये देख भी पा रहे हैं कि shall I compare thee to a summer day को ऊपर पहले स्ट्रेस के तरीके से बांटा गया है। जैसे शैल, शैल जल्दी आप बोल सकते हैं, आई, आई जब आप बोलते हैं तो आपको अपने गले से स्ट्रेस देना पड़ता है, ठीक है। शैल आप बोलते हैं, आप खुद ही बोलकर देख लीजिए, आप बोलिए शैल, आराम से आप बोलते हैं, बहुत ही कम स्ट्रेस लगाते हैं, यानी यहाँ पे है अनस्ट्रेस। आई आपको स्ट्रेस देना पड़ता है। कंपेयर दो Syllable से बना है, एक है कम, दूसरा है पेयर। तो कम जो है वो बहुत ही आप आसानी से बोलते हैं, लेकिन जब आप पेयर बोलते हैं, कम पेयर, तो आप वहाँ पे स्ट्रेस देते हैं। फिर उसके बाद आता है दी, दी भी आप आसानी से बोलते हैं। टू, टू में आपको अपने गले के पास से स्ट्रेस देना पड़ता है बोलने के लिए। अ, अ भी आप बहुत आसानी से बोलते हैं। उसके बाद सम, सम जब आप बोलते हैं तो वहाँ भी आपको स्ट्रेस देना पड़ता है। अर, अर भी आप बहुत आसानी से बोलते हैं। फिर उसके बाद आता है डे, उसको भी आप स्ट्रेस लगा के बोलते हैं। आप इसको यहाँ पे सिंबल के द्वारा भी देख लीजिए, पहले है अनस्ट्रेस, फिर stress, unstress, stress, unstress, stress, unstress, stress, unstress, stress. तो आप देखिए कि यहाँ पे किसका Foot बन रहा है। आपको याद आएगा कि आयम्बिक में ही ऐसा होता है कि पहले अनस्ट्रेस होता है फिर स्ट्रेस, अनस्ट्रेस, स्ट्रेस। ये किसका पैटर्न है? ये आयम्बिक Foot का पैटर्न है। अब आप एक चीज़ तो समझ गए कि iambic Foot में अनस्ट्रेस स्ट्रेस यूज़ करते हैं। अब आप काउंट करिए कि कितनी बार यूज़ किया गया है एक लाइन में। तो देखिए, शैल आई एक, कंपेयर दो, दी टू तीन, अ सम चार, अर डे पाँच, यानी आयम्बिक Foot को पांच बार एक ही लाइन में यूज़ किया गया है। तो अब आप बताइए कि यहाँ पे कौन सा Meter यूज़ हुआ? तो यहाँ पे होता है iambic pentameter. समझ में आया आपको? तो देखिए कितना आसान है इसको समझना। तो मैं यहाँ पे बिल्कुल श्योर हूँ कि अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है तो आपको Syllable, Feet और Meter बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा और आपको बिल्कुल डाउट नहीं होगा। मैं मानता हूं कि किसी वर्ड में Syllable को पहचानना थोड़ा सा कठिन होता है, लेकिन कम से कम अगर आप बेसिक चीज़ों को जान लीजिएगा तो आगे फिर आप जब एडवांस मोड में जाएंगे तो वहाँ पे आपको समझने में बहुत आसानी होगी। क्योंकि किसी चीज़ की अगर आपकी नींव मजबूत है, अगर आपको उसका बेसिक पता है, तो आगे कितनी भी मुश्किल आ जाए आपको दिक्कत नहीं होगी।
तो वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को Subscribe करके अपने दोस्तों के बीच इस वीडियो को जरूर भेजिएगा ताकि उन्हें भी इस वीडियो से बेनिफिट मिल सके। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। नमस्कार।